Samsung Galaxy A32 आज गाइस Samsung Galaxy A32 आ चुका है हाथ में और ऑब्वियसली एक गिव अवे भी हो रहा है। आप में से कोई बंदा बिल्कुल फ्री ऑफ़ कॉस्ट जीत सकता है। तो जल्दी से अभी लाइक कर दो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कैसे जीतना है वो मैं आगे चल के आप लोग को बताता हूँ। तो गाइस Samsung Galaxy A32 का बॉक्स बिल्कुल सामने है हम लोगों के। तो इसकी सील ब्रेक करते हैं और जानते हैं कि बॉक्स कंटेंट क्या क्या देखने को मिलता है हम लोगों को। पीछे कुछ हाइलाइट्स मेंशन कर रखी है इस फोन की, जो कि आगे चल के मैं आप लोग को ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा। और नीचे की साइड की बात करूं तो यहाँ पर जो है हम लोगों को सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है और यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिलती है। और अजीब बात तो ये कि कोई भी केस नहीं दिया, लाइक क्लियर केस जो होता है। खैर यहाँ पर वारंटी गाइड है, regional local guides, quick start guide यहाँ देखने को मिलती है। तो इसको मैं ऐसे पुल करना चाहूँगा और अभी के लिए यहाँ रख देते हैं। नीचे की साइड जो हमें सैमसंग की टिपिकल 15 वॉट की चार्जिंग ब्रिक देखने को मिल जाती है, जो कि वाइट कलर की है। और यहाँ पर जो है हम लोगों को डाटा केबल देखने को मिलती है। और यहाँ पर type A to type C वाली है, मैं देख चुका हूँ। और, और कुछ भी नहीं है बॉक्स के अंदर, कोई ईयरफोन्स नहीं है। और इसकी बात करूँ तो ये हटा लेते हैं। ओह वाओ यार, बहुत बहुत ज़्यादा बेहतरीन और यूनिक डिज़ाइन है। लाइक फर्स्ट टाइम देखने में तो यार कुछ ज़्यादा ही अलग लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि बटन स्टाइल कैमराज है, जिसमें कोई भी कैमरा बम्प नहीं है यार। मतलब आता जनरली आजकल फ़ोनों में कैमरा बम्प आते हैं ना, तो इसमें है ही नहीं, तो ये कुछ अलग ही लग रहा है। जल्दी से मैं इसको सेटअप कर कर आता हूँ, फिर मैं आप लोग को हर एक चीज़ डिटेल में बताऊंगा। हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं टेक बार। और ये है Samsung Galaxy A32। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि भाई सैमसंग की ए सीरीज कब आएगी, नहीं तो मैं आप लोग को सारी बातें अभी के अभी क्लियर कर देता हूं। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन के बारे में, जो कि सबसे नई चीज़ है। और मैं बता सकता हूं कि सैमसंग ने अपने ए सीरीज़ के फ़ोन को नेक्स्ट लेवल पहुंचा दिया है, खासकर इस वाले डिज़ाइन के साथ। एक बार इसका कैमरा मॉड्यूल देखो, ये बटन स्टाइल जो है यहाँ पर हमें कैमरा लेंसेज देखने को मिल जाते हैं। और जो फोर्थ कैमरा वो बिल्कुल अलग से लगा हुआ है, लिटरली बहुत ज़्यादा यूनिक और कूल लग रहा है। और पता है सबसे यूनिक बात क्या है इस फ़ोन की, कि इसके अंदर हमें कोई भी कैमरा बम्प नहीं देखने को मिलता। तो ऐसे फ़ोन देखने की आदत ही नहीं थी। होता ना कि इसे 2020 तक भी, 21 तक भी ऐसे ही फ़ोन आ रहे थे कि भाई स्क्वायर कैमरा डिज़ाइन होगा और उसका थोड़ा सा मोटा कैमरा देखने को मिलेगा। अब एकदम से बिल्कुल नई चीज़ देखने को मिल रही है, तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक दे रहा है इनको। और ऊपर से एक ग्रेश कलर, तो लिटरली इसका बहुत ज़्यादा कूल लग रहा है। ये पूरी की पूरी जो है हम लोगों को मिरर फिनिश देता है। मैं इसके अंदर अपना चेहरा देख सकता हूँ। बट हाँ, यहाँ पर जो हम लोगों को फ्रेम भी पॉलीकार्बोनेट ही देखने को मिलता है। स्टिल जो इसका बैक पैनल जो है हम लोगों को पूरा फील देता है ग्लास बैक पैनल की। ये मुझे बहुत ही बेहतरीन बात लगी है। एक और बात मैं आप लोग को बता देता हूं कि जो Samsung Galaxy A32 है ना, कंफर्ट पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया है सैमसंग की तरफ से।
जैसे कि इसका एक बार ना फॉर्म फैक्टर देखो यार, हाथ में कुछ ज़्यादा कंफर्टेबल फील हो रहा है, हल्का सा लंबा है फोन। और फिजिकल ओवरव्यू की बात करूं तो एक बार राइट साइड में देखो सारे बटन दे रखे हैं, पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर्स, तो आप एक अंगूठे से ही सारे नेविगेट कर सकते हो। मुझे बहुत सही चीज़ लगी। ऊपर से ट्रिपल स्लॉट दे दिया है यहाँ पर, आप दो सिम माइक्रो एसडी कार्ड भी लगा सकते हो, ये मच नीडेड चीज़ थी। और नीचे की साइड जो हम लोगों को स्पीकर्स, टाइप सी पोर्ट और हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है। भाई ऑब्वियसली सब कुछ पैक्ड है इसके अंदर। एक और चीज़ मैं आप लोग को बताता हूँ, हाँ जी, इसके अंदर हमें एनएफसी देखने को मिलता है और भाई बहुत कम रहते हैं फ़ोन इस प्राइस सेगमेंट में जो एनएफसी के साथ आते हैं। और मैं ये भी बता देता हूँ आप लोग को कि सारे ही सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं, तो कोई भी कंजूसी नहीं की है सैमसंग ने। लेकिन एक चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहूँगा, अगर सैमसंग चाहता ना इसके फ्रंट से इसको बहुत अच्छा बना सकता था, जैसे कि इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले देकर, जैसे कि होता है ना पंचोल कैमरा होता है, यहाँ पर जो हमें यू शेप नॉच देखने को मिलती है और चिन जो है हल्की सी मोटी देखने को मिलती है। अगर ये चीज़ें और मिल जाती ना इस फोन के अंदर तो लिटरली बीस हज़ार के अंदर काफ़ी अच्छा दिखने वाला फ़ोन बन सकता था ये। मैं आप लोग को बताना चाहूँगा जो इसकी डिस्प्ले वो सुपर एमोलेड है और वो भी 6.4 इंच की, और जो कि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आती है। और भाई क्योंकि जो 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इसके अंदर देखने को मिलता है तो भाई वो बटरी स्मूथ परफॉर्मेंस दे रहा है। और 800 निट्स की इसकी डिस्प्ले है, जो कि सैमसंग की हमेशा से भाई काफ़ी अच्छी यूएसपी मानी जाती है और इस सेगमेंट के अंदर बाकी कोई भी फ़ोन ऐसी डिस्प्ले नहीं दे रहा है, तो इसकी डिस्प्ले मुझे बहुत सही लगी है। और हाँ, इस फोन के अंदर हमें फाइव जी नहीं देखने को मिलता है। कैमरे की बात करते हैं जो कि ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट है और सैमसंग के कैमरेज एक्चुअली में बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो यहाँ पर 64 plus eight plus five plus five megapixel का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। सीधा आप लोग को मैं पिक्चर्स दिखाता हूँ, यहाँ पर मुझे अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। लाइक मैंने डे लाइट में खींचा, स्टूडियो लाइट्स के अंदर भी खींची है थोड़ी बहुत फोटोज। अभी तक तो भाई फर्स्ट इंप्रेशन में काफ़ी अच्छी फोटोज लग रही है। और हाँ भाई पोर्ट्रेट मोड भी बहुत अच्छा काम कर रहा है और इसको मैं और भी ज़्यादा टेस्ट करने वाला हूँ, जिससे जो है फ्यूचर में आप लोग को डिटेल में बता सकूँ। और एक अलग बात तो यहाँ पर यह है कि सैमसंग ने फ्रंट कैमरा जो है 20 मेगापिक्सल का कर दिया है, जनरली 32 मेगापिक्सल का होता था। स्टिल मैं आप लोग को इसकी भी फोटोज दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। जो आंखों के अंदर डिटेल होती है ना यार, वो सब कुछ पूरी मेंटेन करके चलता है। जो स्किन टोन होती है और रेडिश टोन की टाइप, वो सब कुछ इस फोन के अंदर हमें देखने को मिलता है। बाकी मैं और जो कैमरा फीचर्स है ना, जो अच्छी अच्छी चीज़ें है, वो मैं आपको रिव्यू के टाइम पे नेक्स्ट वाली वीडियो में बताऊंगा। खैर परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर सैमसंग ने बिल्कुल डिफरेंट चॉइस पिक की है, जैसे कि मीडियाटेक हीलियो जी एटी, और ये वही प्रोसेसर है जो कि 10, 12, 13 हज़ार के फ़ोनों में देखने को मिलता है। बट सैमसंग ने यहाँ पर जो है इसमें पिक किया है, लेकिन लिटरली इसका पूरा यूज़ लिया है। मैं देख पा रहा हूँ कि भाई फ़ोन अभी तक सही चल रहा है। और क्योंकि ये ऑफलाइन सेंट्रिक फ़ोन है, मतलब ऑफलाइन मार्केट जो भी आपके पास वाली शॉप्स होती है वहाँ पर ज़्यादा मिलेंगे फ़ोन, ज़्यादा बिकेंगे, तो ये जनरली फ़ोन ऐसे होता है कि देख के लोग खरीदते हैं, अगर लुक अच्छा है तो ले लेते हैं। तो इसीलिए सैमसंग इसको इस तरीके से टारगेट कर रहा है, लाइक ए सीरीज इनकी ऐसी रहती है। मैं आप लोग को डिस्क की स्पीड टेस्ट भी दिखाना चाहूंगा कि स्टोरेज किस तरीके की है, तो यहाँ पर भी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। और सबसे अच्छी बात तो यह है क्योंकि हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है और ख़ासकर इसकी ऐप लोडिंग टाइम भी काफ़ी कम है तो मुझे जो है काफ़ी सही लगा लाइक ऐप्स जल्दी जल्दी खुल रही है। और एंड्रॉयड 11 भी देखने को मिलता है और वन you I three है, जो कि बिल्कुल ओके है। बट ये कि हाँ परफॉर्मेंस जो आपको दी बेस्ट नहीं देखने को मिलती, अगर आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए तो Samsung Galaxy M fifty one भी देख सकते हो आप लोग, या एफ सिक्सटी टू भी देख सकते हो लाइक दोनों ऑप्शन अवेलेबल बट वो ऑफलाइन में होंगे अवेलेबल या नहीं, ये थोड़ा सा डाइसी रहता है। खैर, इसकी बैटरी के बारे में बात करूँ तो पाँच हज़ार एम एच की देखने को मिल जाती है और पंद्रह वॉट पे चार्जिंग है इसकी। I wish थोड़ी सी इंप्रूव्ड होती तो काफ़ी मज़ा आ जाता लाइक चार्जिंग टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो सकती थी बट स्टिल मेरे को इन वाले स्टैंडर्ड से कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सैमसंग जो है बहुत अच्छे से बैलेंस करके रखता है सब कुछ। तो कंक्लूजन क्या है? तो यहाँ पर सिंपल सी बात मैं कहना चाहूँगा, अगर मैं बात करूँ इसकी डिज़ाइन के बारे में तो इसका कोई भी कॉम्पिटिशन नहीं है, क्योंकि इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी बहुत कम देखने को मिलती है और ऊपर से सैमसंग का ब्रांड नेम भी देखने को मिल जाता है। और देखे थे मैंने कुछ ऑफर्स भी है इसके ऊपर, बीस हज़ार तक का आपको ये फ़ोन मिल जाएगा तो भाई वो भी एक अच्छी चीज़ देखने को मिल जाती है। खैर, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो और मैं जो हूँ फ्यूचर में ऑब्वियसली इसकी डिटेल वीडियो लेकर आने वाला हूँ और आप टेक बार पे आए हो तो यहाँ पर गिव अवे हंड्रेड परसेंट हो रहा है। तो मैं यहाँ पर एक Samsung Galaxy A thirty two give away कर रहा हूँ। आप में से कोई बंदा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जीत सकता है और आपके घर तक मैं फ़ोन पहुँचाऊंगा बिना किसी कॉस्ट के। तो जल्दी से जाओ, नीचे आपको ग्लीम की लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहां से जाके एंटर कर लो गिव अवे में। और मैं इंस्टाग्राम पे लाइव आता हूँ, मेरे इंस्टाग्राम का हैंडल है शौकीन संचित, मैं वो लाइव ही सारे रिजल्ट निकालता हूँ तो सुपर फेयर होते हैं। तो जल्दी से अपना लक ट्राई कर लो। खैर, अगले मिलते हैं, thanks for watching.